नमस्कार, मैं सुशील पाल और आप देख रहे हैं mttv india। और आज मैं आपको एक ऐसे शख्स से मुलाकात कराने जा रहा हूं जिनकी कंपनी ने जब अजमेर में कदम रखा तो बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। स्मार्ट सिटी की घोषणा तो अमेरिका से हो गई थी, लेकिन उस सिटी को स्मार्ट बनाना बहुत चैलेंज था और उस चैलेंज के तहत बिजली की व्यवस्था एक इस तरीके से समस्या के तौर पर कंपनी के सामने आई कि उसका मुकाबला करना बहुत चुनौतीपूर्ण था। अजमेर वो इलाका जिसका नाम विश्व में प्रसिद्ध है और एक वक्त में टाटा कंपनी ने जिम्मेदारी संभाली अजमेर के अंदर बिजली की व्यवस्था को सुचारित करने की। और उसी कड़ी में आज हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं टाटा पावर डिस्ट्रीब्यूशन अजमेर के मुख्य कार्यकारी अधिकारी गजानन काले। आ, सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका mttv india पर।
Thank you, thank you.
सबसे पहले तो हम ये जानना चाहेंगे कि टाटा कंपनी अजमेर में आई तो कौन-कौन से चैलेंज उनके सामने आए पावर को लेकर, इलेक्ट्रिसिटी को लेकर? बहुत सारी दिक्कतें आपको आई होंगी क्योंकि स्मार्ट सिटी का चैलेंज था, उसके साथ साथ शहर में तारों का जंजाल था, तो क्या चुनौतियां उस वक्त आई थी? फिर उसके बाद हम शुरू करेंगे कि अजमेर के लोगों ने आपसे क्या-क्या सवाल पूछना चाहे। जी।
ठीक है। <clears throat> एक्चुअली जब हम फर्स्ट जुलाई 2018 को अजमेर में आए तो सबसे बड़ी चुनौती हमारे सामने थी कि नेटवर्क को ठीक करना, क्योंकि जिस तरह का नेटवर्क हमारे साथ था उसमें ज़्यादातर आपने दरगाह एरिया जो हमारा बहुत ही कंजेस्टेड एरिया है अजमेर का, और जो विश्व प्रसिद्ध भी है, यहाँ पर दुनिया भर से लोग यहाँ पर दरगाह के विज़िट के लिए आते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अगर आप दरगाह की बात करें तो दरगाह में अगर आप मेन रोड पे जाओगे तो ऐसा तारों का जंजाल था कि उनको देख के डर लगता था कि इनकेस कभी इसमें फायर हो जाए, कुछ हो जाए, तो यहाँ इतनी लोग रहते, इतनी भीड़ रहती, तो उनका क्या होगा।
हम्म। हम्म।
तो हमने सबसे पहले यहाँ आते से ही जो मेन काम किया है, सबसे पहले यहाँ पर बिजली व्यवस्था को सुचारू करने का हमने सबसे पहले डिसाइड किया।
हम्म। हम्म।
तो उस कड़ी में मेनली हमने जो ओपन बेयर कंडक्टर्स थे उसको चेंज किया। करीब करीब हमने 25 किलोमीटर का इस तरह से जो बेयर कंडक्टर्स थे, ओपन थे कंडक्टर्स, जॉइंटेड कंडक्टर्स थे, उसको चेंज करके हमने इंसुलेटेड कंडक्टर और केबल से रिप्लेस कर दिया करीब करीब 25 किलोमीटर के आसपास।
हम्म। हम्म।
इसके अलावा अगर आप देखोगे तो जगह जगह जो जॉइंट्स बने हुए थे तो उस जॉइंट्स को क्या करें तो हमने एक अपने एक बॉक्स डिज़ाइन किया है, एक टाइको बॉक्स के नाम से, उसको जंक्शन बॉक्स कह सकते हैं आप।
हम्म।
उस जंक्शन बॉक्स को करीब करीब हमने अपने अजमेर में 4000 जंक्शन बॉक्स लगाए हैं।
हम्म।
तो जिससे क्या होता है, जैसे केबल कनेक्ट करनी है आपने तो वहाँ पर आपको ओपन जॉइंट नहीं रहेगा, उस बॉक्स के अंदर प्रॉपरली कनेक्ट हो जाएगी।
हम्म।
तो उससे दो फायदे हो जाएंगे, एक तो पब्लिक की सेफ्टी रहेगी, कुछ भी ओपन नहीं रहेगा और टाइको बॉक्स के अंदर जॉइंट रहेगा।
हम्म। हम्म।
दूसरा, किसी भी तरह का परमानेंट कनेक्शन होने की वजह से कोई लूज कॉन्टैक्ट या कोई स्पार्किंग वगैरह नहीं आएगी।
हम्म।
और तीसरा, कोई उसमें चोरी नहीं कर पाएगा। जैसे ओपन कंडक्टर रहने से तो कोई भी चोरी करने के चांसेस रहते, तो वो चोरी नहीं कर पाएगा।
हम्म।
तो एक ये मेन काम किया हमने। दूसरा एक मेन था, आपने अगर जगह जगह पर ट्रांसफार्मर देखे होंगे, हर रोड पर ट्रांसफार्मर लगे हुए, तो अगर ट्रांसफार्मर की एलटी साइड में आपने देखा होगा जो फ्यूजेस लगे हैं, एकदम ओपन फ्यूजेस लगे हैं और उसकी हाइट आप देखोगे तो करीब पाँच चार फीट के करीब होगी, चार फीट से ज़्यादा नहीं होगा।
हम्म। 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 हम्म।
अगर कोई छोटा सा बच्चा हो या इवन कोई गाय है या कोई भी किसी तरह का जानवर है, अगर उसको आप टच करेगा तो मतलब काफ़ी आसानी से उसके कांटेक्ट में आ सकता है या इलेक्ट्रोक्यूट हो सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मेन हमने इसी पे भी काफ़ी खर्चा किया है। करीब करीब अभी तक हमने 397 इस तरह के जो ओपन फ्यूज़ बॉक्स थे उसको चेंज किया है और इस इस साल के अंदर और करीब करीब साढ़े तीन सौ इस तरह के फ्यूज़ बॉक्स हमारा चेंज करने का प्लान है।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह से आप अगर देखोगे तो रिलायबिलिटी और जिस तरह की stability of the supply Ajmer को बढ़ाने के लिए करीब हमने फोर्टी टू से फोर्टी फाइव करोड़ यहाँ पर खर्च किए आने के बाद।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इस कड़ी में हमने और आगे अगर आप देखोगे तो दरगाह एरिया में मेनली हमने काम किया है। दर हाँ चाजो तारों का जंजाल वगैरह था उसको हटा दिया गया है।
जो तारों का जंजाल, जो जाल थे उनको हटा दिया गया। हम्म।
इसके अलावा पब्लिक सेफ्टी पे भी हमने काफ़ी ध्यान दिया है। अगर आपने देखा होगा कि कहीं कहीं जगह पर जो ट्रांसफार्मर लगे हैं उसको हमने करीब सत्तर से अस्सी ट्रांसफार्मर को हमने फेंसिंग किया है ताकि कोई बच्चे या कोई जानवर है कुछ तरह से उसमें अंदर ना जा सके या उसकी इलेक्ट्रोक्यूट ना हो सके।
हम्म। हम्म। उसकी चपेट में ना आए। हम्म।
इसके अलावा जैसे हमारा जितना नेटवर्क है अपने अजमेर में, उस सभी नेटवर्क को हम हर रात, हमारे जो रात में इंजीनियर्स रहते हैं ड्यूटी पर, वो जाके उसको चेक करते हैं कि कहीं कोई इंफ्रास्ट्रक्चर में किसी तरह के पोल में, लोहे के पोल में कहीं पर करंट तो नहीं आ रहा, लीकेज करंट तो नहीं आ रहा, क्योंकि थोड़ा अर्थिंग का प्रॉब्लम है अजमेर में।
हम्म। हम्म। हम्म।
रॉकी रॉकी लैंड होने की वजह से क्या है, प्रॉपर नीचे तक अर्थिंग जाती नहीं है।
हम्म।
जो हम रॉड वगैरह डालते हैं ना अर्थिंग के लिए, वो नीचे तक जाती नहीं है, तो इससे चांस बना रहता है कहीं कहीं कि लीकेज करंट ना आ जाए कोई इंफ्रास्ट्रक्चर में।
हम्म।
तो हमने करीब करीब पचासी हज़ार इस तरह के पॉइंट अभी तक चेक किए हैं और हमें चौदह जगह पर लीकेज करंट भी मिला है, तो उसको हमने ठीक कर लिया है।
अच्छा।
तो अगर ये नहीं तो ये चौदह हादसे हो सकते थे अपने यहाँ पर अजमेर में।
हम्म। हम्म। टाटा पावर के आने के बाद क्या स्मार्ट मीटर्स, स्मार्ट रीडिंग्स और स्मार्ट इलेक्ट्रिसिटी, इस और भी कोई काम किया गया अजमेर में?
जी हाँ, जैसे कि आपने देखा होगा कि करीब करीब हमने यहाँ आने के बाद छत्तीस हज़ार फॉल्टी मीटर्स जो थे, जो पुराने ज़माने के गरारी वाले मीटर्स थे या उसको इलेक्ट्रोमैकेनिकल्स मीटर थे, तो thirty six thousand meters we have replace at Ajmer.
हम्म। हम्म।
और स्मार्ट सिटी की तरफ से अगर काम करें तो जो हम इलेक्ट्रॉनिक मीटर लगा रहे हैं वो इलेक्ट्रॉनिक मीटर आज की डेट में लगा रहे हैं और अगला कदम होगा स्मार्ट मीटर्स के लिए।
हम्म।
तो स्मार्ट मीटर का अभी तक हमने सोचा नहीं है, क्योंकि स्मार्ट मीटर के लिए अभी एक स्मार्ट सिटी की तरफ से कुछ हो सकता है, उसके फंडिंग हो या ए वी एन एल की तरफ से जैसे उसका एक्शन प्लान बनेगा उसके अनुसार हम काम करेंगे।
हम्म। हम्म।
लेकिन उसमें स्मार्ट सिटी के अंदर एक मेन काम हुआ है, जो मेन रोड्स के जो ओवरहेड नेटवर्क थे उसको अंडरग्राउंड कराया गया है स्मार्ट सिटी के अंदर।
हम्म। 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 हम्म।
तो अभी तो मेन रोड का काम हुआ है, <clears throat> जो इंटरनल रोड्स के ऊपर अभी काम होना बाकी है।
हम्म। हम्म। स्मार्ट रीडिंग की एक बात आती है कि, अ, शायद पहले नहीं हुआ करता था, टाटा पावर आने के बाद अब रीडिंग्स की भी फोटोग्राफ्स आने लग गई, मिलने लग गई। क्या टाटा की वजह से ही हुआ या इससे पहले हुआ करता था?
जी, अभी हमने यहाँ पर अजमेर में ही ये पहली बार स्टार्ट किया है। पहले क्या है, आपने देखा होगा स्टार्टिंग में काफ़ी सारे लोगों के कंप्लेंट्स रहते थे रीडिंग से रिलेटेड।
हम्म, हम्म,
तो रीडिंग से रिलेटेड कंप्लेंट्स में हमने क्या किया है कि पहले क्या करता था वो मीटर रीडर साइट पर जाकर जब भी जाता था वहाँ पर अपने साथ बाइंडर ले जाता था, मीटर से रीडिंग नोट करके बाइंडर में नोट करता था, वो बाइंडर अपने ऑफिस में सबमिट करता था।
हम्म, हम्म, हम्म,
फिर एक की पंच ऑपरेटर होता था जो बाइंडर से इसमें पंच करता था। तो एक बार इसने नोट किया, दूसरी बार उसने पंच किया।
हम्म, हम्म,
तो अभी हमने नया सिस्टम क्या बनाया कि वो जाएगा साइट पर जाएगा, देख के सीधा मोबाइल के अंदर वो रीडिंग फीड करेगा जो सीधा डायरेक्ट सिस्टम में आएगी, दोबारा से पंच करने की वहाँ जरूरत नहीं पड़ेगी।
हम्म, हम्म, ओके। हम्म,
दूसरा, वो रीडिंग का साथ साथ फोटोग्राफ भी लेगा।
हम्म,
तो इन केस कहीं पर भी कस्टमर की कोई कंप्लेंट्स आती है, कस्टमर्स को कोई डाउट्स होता है, हमारे यहाँ कस्टमर केयर सेंटर में आता है, तो हमारे पास उसका रीडिंग का फोटो रहेगा।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो आप कस्टमर को फोटो भी दिखा सकते हैं और उनका सेटिस्फेक्शन लेवल बढ़ जाता है इससे कस्टमर का।
हम्म,
तो इस तरह से ये तो अभी एक प्रिलिमिनरी स्टेज है।
हम्म,
सेकंड स्टेज में जब स्मार्ट मीटर आ जाएगी उस टाइम पे डायरेक्टली कस्टमर अपने मोबाइल पे बैठ के अपनी रीडिंग देख सकेगा, हर घंटे में कितना कंजम्पशन हुआ, मेरा क्या लोड चल रहा है, मुझे कुछ इक्विपमेंट ऑन ऑफ करने हैं, उस तरह का भी सुविधा स्मार्ट मीटर के थ्रू उपलब्ध होगी।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा, इसको अपन क्या ट्रांसपेरेंसी से जोड़ के देखें? जैसे पहले तो रजिस्टर में एंट्री होती थी, तो अगर उसको सौ रुपये दिए तो उसने कहा ठीक है रीडिंग कम कर दूंगा, लेकिन अब फोटो खींच के जा रहा है तो ऐसा हो नहीं पाएगा। क्या इसको ट्रांसपेरेंसी से जोड़ कर देखा जाए?
जी हाँ, बिल्कुल आपने सही कहा। देखिए, टाटा पावर जो है, आप अगर जानते हैं तो टाटा पावर की जो है मेनली वैल्यूज़ के ऊपर काफ़ी फोकस रहता है, जो हमारे एथिक्स है, सेफ्टी है, केयर फॉर कस्टमर्स है, एजिलिटी है और रिस्पेक्ट फॉर कस्टमर।
हम्म, हम्म,
तो हमारे वैल्यूज़ पे काफ़ी हमारा फोकस रहता है, इस पे ऊपर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होता।
हम्म, हम्म,
तो जैसे आपने एथिक्स की बात कही है तो बड़ा ट्रांसपेरेंट और ओपन एनवायरनमेंट रहता है टाटा पावर में, कस्टमर्स के लिए, एम्प्लॉयज़ के लिए या हमारे जो स्टेक होल्डर है सबके लिए बड़ा ओपन एटमॉस्फेयर रखता है कि जिस तरह से भी हम हमारे यहाँ हम एम्प्लॉयज़ को किसी तरह की अनएथिकल प्रैक्टिसेस में ना इन्वॉल्व होने देते हैं, ना किसी कस्टमर्स को इस तरह से करने देते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो इसके लिए चाहे टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करें करना पड़े या किस तरह से आपको रूल्स रेगुलेशंस लगाकर, इवन आपको अगर पता होगा तो रिसेंटली कुछ एजेंसी के लड़कों को हमने अपनी तरफ से एफआईआर भी किया है।
हम्म, हम्म,
अगर आपको यहाँ से पता चल जाए गया होगा या न्यूज़पेपर के माध्यम से आपको पता चला होगा कि अगर कोई इस तरह से इलीगल एक्टिविटी में पकड़ा जाता है, कहीं पर थेफ्ट की एक्टिविटी में पकड़ा जाता है, इवन कस्टमर के अगेंस्ट में भी काफ़ी एफआईआर हुए हैं जो थेफ्ट में इन्वॉल्व थे।
हम्म,
पहले पहले हमने स्टार्टिंग में सभी कस्टमर्स को मौका दिया था ताकि जब स्टार्टिंग में जब हम इलीगल केबल्स वगैरह स्टार्टिंग में मिले तो हमने सिर्फ केबल को रिमूव कर दिया था और अपने टाइको बॉक्स, जैसे मैंने पहले बताया आपको, टाइको बॉक्स लगा दिए थे ताकि सब लोग अपना मीटर के थ्रू सप्लाई ले सके।
हम्म, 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 हम्म,
बट कुछ कस्टमर्स अभी भी जो नए नए थेफ्ट के और इसके तरीके अपनाते हैं तो उसको हमने बुक करवा के काफ़ी इससे मतलब पेनल्टी भी लगती है, साथ में एफआईआर भी होती है कस्टमर्स की।
हम्म। अच्छा, टाटा पावर आने से अ, अजमेर को कितना रोजगार मिला, ये भी हम लोग जानना चाहते हैं।
वेल, बहुत अच्छी बात है। वैसे टाटा पावर के यहाँ अजमेर में आने के बाद जो हमारे डायरेक्ट एम्प्लॉय है, एक सौ उनतालीस एम्प्लॉय टाटा पावर के यहाँ डायरेक्ट टाटा पावर के रोल पे काम करते हैं।
हम्म।
इसके अलावा करीब करीब छः सौ बावन एम्प्लॉय जो है वो आउटसोर्स के थ्रू टाटा पावर के लिए सर्विसेज देते हैं। जैसे कि आपने देखा मीटर इंस्टॉलेशन का काम है, मीटर रीडिंग का काम है, या इसके बाद आपकी जो नो करंट की कंप्लेंट्स का काम है, वो भी टाटा पावर के थ्रू जो है छः सौ बावन लोग हमारे यहाँ कार्यरत है।
हम्म। हम्म।
अगर आपने अगर नो करंट कंप्लेंट की बात आई है तो मैं आपको बता दूं, इवन जैसे आपको पहले पता होगा कि यहाँ पहले दिन में कंप्लेंट्स अटेंड होती थी अगर सप्लाई आने से, रात में नहीं होती है।
हम्म। हम्म।
तो हमने लेकिन टाटा पावर का ये उद्देश्य रहता है कि हमेशा कस्टमर्स को राउंड द क्लॉक उसकी सर्विसेज मिलनी चाहिए।
हम्म।
इवन आपको रात में अगर दो बजे भी सप्लाई जाती है, अगर आप कंप्लेंट करोगे तो टाटा पावर की तरफ से रात को दो बजे आपकी यहाँ कंप्लेंट अटेंड करने के लिए आएगा।
यानी twenty four into seven.
Twenty four into seven हमने कस्टमर्स के लिए सुविधा रखी है।
हम्म।
तो
आ, कुछ सवाल अजमेर के लोगों ने हमसे जानना चाहे, पूछा कि टाटा से आप पूछिए, सवाल कीजिए टाटा से। उसमें एक बहुत महत्वपूर्ण सवाल है कि विधानसभा चुनाव जब राजस्थान में हो रहे थे तब राजनीतिक दलों के माध्यम से टाटा पावर को बहुत चुनौतियाँ दी गई, उनके खिलाफ नारेबाजी हुई कि टाटा पावर आने से अजमेर के अंदर व्यवस्थाएं बेकार हो गई हैं, व्यवस्थाएं सुचारू नहीं हुई हैं, बिलों के अंदर बढ़कर रेट्स आ रही हैं, यानी कि जो बिल की रेट्स होती हैं बिजली की वो नहीं थी। क्या लोगों के लिए कोई मैसेज की ईवीवीएनएल की समस्याएं और टाटा की समस्याएं, यानी कि संबंधित विभाग कौन-कौन से हैं, उसके बारे में आप बता पाएंगे कि टाटा सिर्फ इसी विभाग के अंदर डील करता है?
आप अगर देखोगे तो डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड जितने भी काम हैं टाटा पावर देखता है, इंक्लूडिंग जैसे कि आपके यहाँ ट्वेंटी फोर बाई सेवन सप्लाई रहना, आपकी मीटर रीडिंग करना, आपको टाइम से बिल देना, आपका बिल का कलेक्शंस करना, या अगर कोई पे नहीं करता तो उससे रिकवरी करना, इस तरह सारे काम टाटा पावर करता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
एवीएनएल की तरफ से हमें जो मदद मिलती है वो जैसे नए ग्रिड बन रहे हैं या कुछ जैसे मैंने बताया स्मार्ट ग्रिड के अंदर आप ओवरहेड से अंडरग्राउंड अभी नेटवर्क कर रहे हैं, या कुछ थर्टी थ्री के वी की लाइंस डालनी है या कोई ग्रिड बनाने हैं, तो ये काम एवीएनएल ने, क्योंकि हमारे डिस्ट्रीब्यूशन फ्रेंचाइजी का जो एग्रीमेंट हुआ था इसमें डिसाइड हुआ था कि एवीएनएल हमें सेवेंटी टू एटी करोड़ के इस तरह से ग्रिड और नेटवर्क बना के देगा और हम अपना थर्टी सेवन पॉइंट फाइव करोड़ पाँच साल में हमारा कैपेक्स लगाएंगे इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, जबकि हमने अभी तक दो साल में ही अपना करीब पचास करोड़ के आसपास लगा दिया।
हम्म। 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 हम्म।
जो पाँच साल में थर्टी सेवन करोड़ लगाना था हमने पचास करोड़ अभी तक लगा दिया है अपनी तरफ से, और, और बीस करोड़ का इसी साल में प्लान है।
वो हम्म।
मतलब आज इसी फाइनेंशियल ईयर में करीब सत्तर करोड़ हो जाएगी लास्ट थ्री इयर्स में टाटा पावर जो लगा देगा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट और इम्प्रूवमेंट्स के लिए अजमेर के ऊपर खर्च किया है।
हम्म। जो अजमेर के ऊपर खर्च कर रहा है टाटा पावर।
बाकी जो आपने बिलिंग की बात की है, बिल से रिलेटेड किया है, टाटा पावर ने एक सैप का सॉफ्टवेयर अगर आपने सुना होगा, एसएपी, तो एसएपी का सॉफ्टवेयर यहाँ बिलिंग के लिए लगा है, जो वर्ल्ड वाइड यूज़ करा जाता है, बहुत टॉप लेवल की कंपनीज जिसको यूज़ करती है सैप को।
हम्म।
तो सैप का जो सॉफ्टवेयर है वो इसमें किसी भी तरह का बिल में कोई एरर नहीं होता है।
हम्म।
अगर आपने एक बार उसमें रीडिंग फीड कर दी और जो टैरिफ RERC ने, राजस्थान इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन ने जो डिसाइड कर रखा है, वो एक बार आपने कंप्यूटर में सैप के सॉफ्टवेयर में डाल दिया जो रेगुलेटर ने टैरिफ दिया है और अपना रीडिंग डाल दिया, तो ऑटोमेटिकली आपको बिल बना के देगा, जिसमें किसी भी प्रकार का कोई भी हेरा फेर नहीं कर सकता।
हम्म। हम्म।
तो एज पर जो regulatory norms, as per regulatory tariff, जो टैरिफ है उसके अनुसार ही कस्टमर्स को बिल बना के दिया जाता है।
हम्म।
बाकी बात रही राजनीतिक दलों की, तो राजनीतिक दलों का तो डिफरेंट एजेंडाज रहते हैं, उसके रहते हैं, उसके ऊपर मैं कुछ comment नहीं करना चाहूँगा।
हम्म। अ, एक सवाल ये भी आया था कि अ, जो मीटर की रीडिंग्स हैं वो बहुत बढ़कर आ रही हैं, जिसके चलते शायद गलत रीडिंग्स हैं, और जब कैमरे में जब स्मार्ट रीडिंग्स की आप बात कर रहे हैं तो जो फोटोग्राफ्स आते हैं उसके अंदर रीडिंग्स कम होती है, लेकिन बिल के अंदर रीडिंग्स ज़्यादा होती हैं, और ऐसी समस्याएं टाटा से जुड़ी हुई बहुत सारी हैं लोगों को समस्याएं। उस और टाटा क्या कर रहा है?
जैसे मैंने पहले भी बताया था कि जो हम अभी SMRD मतलब स्मार्ट मीटर रीडिंग डिवाइस की जो हम मोबाइल के थ्रू अभी ले रहे हैं, रीडिंग ले रहे हैं, उसमें क्या है, मीटर रीडर जो है मीटर में रीडिंग देख के मोबाइल में पंच कर रहा है।
हम्म। हम्म।
फॉर एग्जांपल मैं बताऊँ आपको कि जैसे 5425 रीडिंग है तो 5425 की जगह 52, मतलब पंचिंग एरर हो सकता है। तो इस तरह की अगर कोई भी गलती होती है कस्टमर उसके लिए, देखिए जब तक हम स्मार्ट मीटर नहीं लगाएंगे तब तक इस तरह की गलतियां होती रहेगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो स्मार्ट मीटर रहेगा तो वो ऑटोमेटिकली मीटर ट्रांसमिट करेगा आपको, सैप के जो हमारा सॉफ्टवेयर है उसमें ट्रांसमिट करेगा और उससे डायरेक्ट बिल बन के कस्टमर्स को मोबाइल के थ्रू ही उसको ईमेल पे उसके मोबाइल पे चला जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उस तरह की सुविधा आने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए थोड़ा सा समय लगेगा, जब स्मार्ट सिटी बन जाएगा नेक्स्ट स्टेप हमारा मान सकते हैं कि इस तरह से होगा।
ये नेक्स्ट स्टेप हम मान सकते हैं टाटा का। हम्म।
बट आज की डेट में कुछ मैनुअल एरर्स रहते हैं, अगर इसमें मैनुअली कोई एक आधा परसेंट एरर होता है तो उसको ठीक किया जाता है, लेकिन किसी के साथ इनजस्टिस नहीं किया जा सकता, किसी के साथ एक्सप्लॉयटेशन नहीं होती।
हम्म। हम्म।
अगर कस्टमर्स आता है, वो बताता है कि हाँ मेरे रीडिंग गलत पंच हुई है, मेरी एक्चुअल रीडिंग उतनी है, तो बिल्कुल उसको तुरंत उस तरह से करेक्ट कर लिया जाता है, क्योंकि हमारे पास फोटोग्राफ भी है, हम भी देखते हैं हाँ हमारी गलती हुई है, तो उसको करेक्ट कर दिया जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
बट कोशिश करते हैं मीटर रीडर को ट्रेनिंग के और दूसरे माध्यम से ये कोशिश करते हैं कि गलतियाँ कम से कम हो।
हम्म।
तो अभी आपने देखा होगा स्टार्टिंग में जो प्रॉब्लम्स थी और आज की डेट में प्रॉब्लम है, काफ़ी कमी हुई आई इसमें, इस चीज़ों में।
हम्म। अजमेर शहर एक चीज़ के लिए बहुत फेमस है, जहाँ भी जाओ खुदा ही खुदा है, यानी कि सड़कें खुदी हुई मिलती हैं। और उसको लेकर टाटा के खिलाफ बहुत सारी शिकायतें आई हैं कि कहीं पे भी बिजली की लाइन डल रही है तो टाटा जिम्मेदार है, बिजली की खुदाई अगर हो रही है, बिजली के पोल गिर रहे हैं तो टाटा जिम्मेदार है। क्या वाकई इसके लिए टाटा जिम्मेदार है या EVVNL जिम्मेदार है?
देखिए, ऐसा है, आज की डेट में हमारा किसी भी तरह का कोई अगर काम चलता है एक्सकेवेशन का, केबल का वगैरह डालने का, तो टाटा पावर सेफ्टी नॉर्म्स का बहुत ध्यान रखती है। अगर आप देखोगे कहीं पर भी अगर खुदाई हो रही, कुछ हो रही है, तो टाटा पावर प्रॉपरली उसको बैरिकेड करेगा, प्रॉपरली उसको वार्निंग बोर्ड लगाएगा और तभी काम करेगा।
हम्म।
अगर इस तरह का कोई काम नहीं हो रहा है तो वो टाटा पावर नहीं कर रहा है, कोई दूसरी एजेंसी कर रही है।
हम्म। हम्म।
आपने अगर इवन देखा होगा कि हमारा कोई कंप्लेंट अटेंड करने के लिए घर में भी अगर कोई इलेक्ट्रिशियन आता है तो उसने यहाँ पर देखा प्रॉपर पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट लगाए होते हैं, जैसे वो हेलमेट यूज़ करेगा, प्रॉपर सेफ्टी शूज़ यूज़ करेगा, आपका प्रॉपर दस्ताने यूज़ करेगा, प्रॉपर इक्विपमेंट्स उसके बाद टूल टैकल्स रहेगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो टाटा पावर के कोई भी एम्प्लॉय या कोई कॉन्ट्रैक्टर भी काम करेगा ना, तो प्रॉपरली उसका रूल्स रेगुलेशंस और पब्लिक सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए करेगा।
हम्म।
अभी यहाँ पर जितनी दूसरी एजेंसीज काम कर रही है, जैसे कुछ टेलीफोन की लाइंस बिछ रही है या जियो की एजेंसीज काम कर रही है या कुछ अपने यहाँ एवीएनएल के भी काम चल रहे हैं, तो उस बारे में मैं कुछ comment नहीं करूँगा। बट टाटा पावर के जितने भी काम होते हैं वो प्रॉपरली सेफ्टी के साथ, प्रॉपर बैरिकेटिंग के साथ और सारे रूल्स रेगुलेशंस के साथ होते हैं।
हम्म। सेफ्टी के साथ होते हैं।
बिल्कुल सेफ्टी के साथ।
अ, एक अ, सवाल ये भी है कि टाटा पावर कटौती बहुत कर रहा है, यानी कि बिजली अ, अ, की लाइट्स जो हैं वो बहुत कटिंग हो रही है, कट बहुत हो रहा है, शटडाउन बहुत हो रहे हैं, और उसके बाद कंप्लेंट अगर कोई करता है आपके टोल फ्री नंबर पे तो वहाँ पे बहुत दिक्कतें आ रही हैं।
आ, आज की डेट में अगर आप देखोगे तो जो आ, पीछे बारिश का मौसम आया था तो दो दिन प्रॉब्लम हुई थी टाटा पावर को अजमेर के लिए स्पेशली। क्या है, हमने एक डेडिकेटेड कॉल सेंटर बनाया है अजमेर के लिए, जो सिर्फ अपने अजमेर के कस्टमर्स के लिए है, जिसमें थर्टी लाइन्स अवेलेबल, थर्टी पी आर आई की लाइन है।
हम्म। हम्म।
तो थर्टी लाइन्स में क्या हो जाता है, जब भी कोई कस्टमर कॉल करता है तो थर्टी कस्टमर्स कॉल वेटिंग तक उसके रहते हैं। हमारे नौ एजेंट्स बैठे हैं, तो नौ एजेंट्स बात कर रहे हैं, बाकी जो रिमेनिंग ट्वेंटी वन कस्टमर्स है वो कॉल वेटिंग पे रहते हैं।
हम्म।
बट थर्टी के बाद जब थर्टी वन या थर्टी सेकंड कस्टमर आएगा तो उसके लिए कॉल ड्रॉप हो जाएगा। तो उनको उनको ये लगता है कि किसी ने कॉल मिल नहीं रहा है या पिक नहीं किया है।
हम्म। हम्म।
बट जब रश होता है कस्टमर्स कंप्लेंट्स का, जैसे कुछ आंधी तूफान आता है उस टाइम पे ज़्यादा रश होता है, तो ऐसा साल में दो तीन दिन का ही समय रहता है।
हम्म। हम्म।
अपने यहाँ इतनी बारिश है, इस तरह से स्टॉर्म आते नहीं है, तो पीछे दो दिन ये प्रॉब्लम आई थी।
हम्म।
बट रेगुलरली टाटा पावर का आप अगर कभी भी रात में भी कॉल करके देखिए, रात को दो बजे तीन बजे भी, राउंड द क्लॉक twenty four by seven हमारा कॉल सेंटर बना हुआ है। इसके अलावा पांच जगह पर हमने कस्टमर सर्विस सेंटर भी खोले हुए हैं, जिसमें दिन दिन में काम चलता है।
हम्म। हम्म।
इसके अलावा एक डेडिकेटेड, ये प्रॉब्लम आने के बाद एक डेडिकेटेड हमने मोबाइल नंबर रखा हुआ है कि जिस पे कस्टमर अगर उस पर नहीं लगता है तो आप मोबाइल पे कॉल कर सकते हैं, तो जिससे आपको पता चलेगा कि हाँ वो कोई पिक करेगा और आपका कोई भी समस्या हो तो उसका समाधान करेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
बाकी बात रही बिजली कटौती की, तो हमारा ये अर्बन एरिया है, यहाँ पर किसी भी तरह की कोई लोड शेडिंग नहीं होती है।
अगर किसी तरह से जब से सप्लाई जाती है तो उसकी दो ही रीज़न होती है कि कोई ब्रेकडाउन हुआ है, जैसे कुछ तार वार गिर गए हैं या किसी तरह से कोई पोल टूट के गिर गया है, कई बार बाहर से कोई ट्रक व्रक आके पोल में मार दिया तो पोल गिर गए हैं, कोई ना कोई समस्या इमरजेंसी है तभी लाइट जाती है, या अन्यथा हम अगर जब मेंटेनेंस करने के लिए लाइट बंद करते हैं तो कस्टमर्स को इसकी इंफॉर्मेशन हम न्यूज़पेपर के माध्यम से या एफएम के माध्यम से या हमारी वेबसाइट के थ्रू हम इसको कस्टमर्स को ये इन्फॉर्मेशन देते हैं कि इतने बजे से इतने बजे तक इस एरिया की लाइट बंद रहेगी।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो जो लीडिंग न्यूज़पेपर है सब में हमारी न्यूज़ जब भी हम बंद करना चाहते हैं मेंटेनेंस के लिए उस टाइम पे जाती है। लेकिन अगर आप ओवर द ईयर अगर कंपैरिजन करोगे तो लास्ट ईयर से इस साल बेटर बिजली है और आगे और इससे बेटर होने के चांसेस है क्योंकि हम इस पर इंफ्रास्ट्रक्चर पे काफ़ी खर्चा कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। टाटा की टोल फ्री जो कॉल सेंटर है उसके ऊपर अजमेर सिटी के ही लोग कॉल करते हैं या बाहर के लोग भी कॉल कर देते हैं?
अजमेर जैसे कुछ मदार का एरिया है तो वहाँ से कभी कभार कॉल आ जाती है, बट जनरली अजमेर सिटी के लोगों को ही मतलब 95-99% कॉल अजमेर सिटी की ही रहती है।
हाँ। अजमेर सिटी की ही रहती है।
जी।
कितना परसेंटेज एरिया अजमेर का माने कि टाटा लाइनों को, बिजली की लाइनों को अंडरग्राउंड कर चुका है और कितना परसेंट ऊपर चल रहा है अभी?
अभी अंडरग्राउंड करने के लिए काफ़ी समय लगेगा और नेटवर्क काफ़ी ज़्यादा है हमारा। ओवरहेड ओवरहेड की बात करें तो करीब करीब हमारा 90% नेटवर्क अभी भी ओवरहेड है, क्योंकि इसमें काफ़ी विलेजेस के फीडर आते हैं।
हम्म।
जैसे आपने खरेखरी देखी है या हटुंडी देखी है, मतलब कुछ कुछ फीडर से यहाँ से 85-87 किलोमीटर्स तक के फीडर है जो ओवरहेड है, जो विलेजेस के लिए जा रहे हैं, अपने जंगल के थ्रू जा रहे हैं, तो उसको ओवरहेड ही रहेगा।
हम्म। हम्म।
जो सिटी के अंदर है, मेनली स्मार्ट सिटी में जो सिटी के अंदर का नेटवर्क है वही अंडरग्राउंड होगा, बाकी विलेजेस का वो ओवरहेड ही रहेगा।
हम्म।
इसको आज की डेट में जो मैं मानता हूँ कि 5 से 10% ही नेटवर्क इवन सिटी के अंदर का अंडरग्राउंड हुआ है, बाकी अभी ओवरहेड ही है।
हम्म, अच्छा, आपने एक बात कही थी कि टाटा पावर जब आई तो उसको तारों का जाल देखना पड़ा और उस दौरान चोरियाँ चोरियाँ भी बिजली की बहुत होती थी। टाटा पावर आने के पहले चोरियों का रेशो क्या था और आज की तारीख में टाटा पावर जब दो साल से काम कर रहा है तो अजमेर में बिजली की चोरी की खपत कितनी हो गई है?
अगर आप देखोगे तो जब टाटा पावर ने यहाँ टेक ओवर किया था तो उस टाइम पे यहाँ लॉसेस थे 22%, 22% लॉसेस थे।
हम्म। हम्म।
फिर एक साल बाद लास्ट ईयर में हमने जब क्लोजिंग किया था 2018 में, तो उस टाइम पे हम उसको रिड्यूस करके लाए थे 17.6, और इस साल हमने जब मार्च में क्लोजिंग किया तो हम 11.2% पे उसको क्लोज किए हैं और आज की डेट में ये लेस देन 10% आए हैं।
हम्म।
तो इस साल हमारा टारगेट है कि इसको सिंगल डिजिट में मतलब 9% तक ले आए।
हम्म।
इस
ये ये चोरियां सबसे ज़्यादा कौन से इलाकों की हैं?
आप अगर देखोगे तो कुछ बस्तीज़ हैं यहाँ पर जिसमें लोगों को कनेक्शंस वगैरह मिलने में काफ़ी असुविधा प्राप्त होती है वैसे, क्योंकि उनके पास डॉक्यूमेंट्स प्रॉपर नहीं है, उसका ऑक्यूपेशन नहीं है, उसका जो ओनरशिप डॉक्यूमेंट्स वगैरह जो चाहिए होते हैं न्यू कनेक्शंस के लिए नहीं है।
हम्म।
फिर भी हमारी तरफ से अभी न्यू कनेक्शंस देने के लिए हमने काफ़ी इसको सिंप्लीफाई कर दिया है कि अगर किसी को कनेक्शन चाहिए और इलेक्ट्रीफाइड एरिया है तो विद इन टू डेज आपको कनेक्शन मिल जाता है।
हम्म।
आपने अगर एप्लीकेशंस दे दिया, डिमांड नोट पे कर दिया, तो दो दिन के अंदर आपको कनेक्शंस मिल जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो कुछ कुछ एरियाज़ है जहाँ पर अगर चोरी की आप बात करें तो जो कंजस्टेड एरियाज़ है, जैसे कि सोमलपुर विलेजेस का है, या आपका सासी बस्ती है, या कंजर बस्ती है, या कुछ कुछ एरियाज़ है जहाँ पर अपना इवन दरगाह के भी कुछ एरिया में चोरी है काफ़ी।
हम्म।
लोगों ने मीटर टेम्पर कर रखे हैं, किस लोगों ने नए नए तरह की मतलब नई नई टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे हैं चोरी करने के लिए।
हाँ।
बट टाटा पावर इन सब चीज़ों से अवगत है और उस पर कार्रवाई हो रही है, लोगों के ऊपर भी कार्रवाई हो रही है जो चोरी कर रहे हैं।
हाँ। हाँ।
इवन उनको जुर्माने के अलावा उनके साथ साथ एफआईआर भी पुलिस में होती है, तो काफ़ी उनको असुविधा होती है।
हाँ।
तो लोग इस चीज़ को समझते हैं। काफ़ी लोग अभी जो है जो चोरी की मंशा से पहले काम करते थे, अभी उसमें काफ़ी कमी आई है इसमें।
अब बंद कर दिया उन्होंने। अच्छा, टाटा पावर जब अजमेर में आया तो उसके बाद से लेके अभी तक कितना रेवेन्यू एवीवीएनएल को कमा के दिया, और क्या उसके लिए टाटा ने कोई लोन भी लिया अजमेर में इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करने के लिए?
जी हाँ, वैसे जब से टाटा आई है यहाँ पर तो हम क्या करते हैं, जो भी एवीएनएल की तरफ, एवीएनएल हमें 18 डिफरेंट पॉइंट्स है मीटर लगा रखे हैं जिसके थ्रू हमें इलेक्ट्रिसिटी देता है, तो वो इनपुट मीटर्स कहते हैं इसको।
हम्म। हम्म।
तो ये इनपुट मीटर्स 18 मीटर्स के थ्रू हमें इलेक्ट्रिसिटी आती है और हम उसको फर्दर अजमेर वासियों को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। तो जो इनपुट एनर्जी हमें देता है एवीएनएल, उसका करीब करीब रेट है साढ़े चार रुपये, मतलब साढ़े चार रुपये से उनको बिजली मिलती है, वो हमें साढ़े छः रुपये के हिसाब से देते हैं।
हम्म। हम्म।
तो करीब दो रुपये पर यूनिट का उनको इसमें फ़ायदा होता है। और अभी तक हमने करीब एक हज़ार मिलियन यूनिट्स तक की बिजली ली है, तो करीब करीब 200 करोड़ का तो डायरेक्ट 200 करोड़ प्लस का डायरेक्ट फ़ायदा एवीएनएल को मिला है, जिसमें उनको अपना कोई इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं लगाना पड़ रहा है, कोई अपने एम्प्लॉयज़ नहीं लगाने पड़ रहे, ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस के लिए जो कॉस्ट होती है वो नहीं लगानी पड़ रही।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो अगर सारी चीज़ें आप मिला के देखो तो 300 करोड़ प्लस का फ़ायदा अभी तक का मेरे हिसाब से मोटा मोटा देखा जाए तो 300 करोड़ के ऊपर का फ़ायदा एवीएनएल को मिला है दो सालों में।
हम्म। दो सालों में।
जिसके लिए जैसे जो भी उनका बिल आता है हर महीने की पाँच तारीख को हमें बिल मिलता है एवीएनएल से, और विद इन फोर डेज हम उसको हंड्रेड परसेंट पेमेंट कर देते हैं, नौ तारीख तक का उनको पेमेंट कर देते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद फिर हमारा काम होता है कि अजमेर में बाकी लोगों को जो इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूट की है उसका रीडिंग लाना, बिल करना, उनसे कलेक्शन करना, जो लोग पेमेंट नहीं कर रहे हैं फिर उनसे रिकवरी करना।
हम्म। हम्म।
अभी काफ़ी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स है या कुछ दूसरे एरिया में लोग हैं उनकी काफ़ी रिकवरी बाकी है, तो इसलिए टाटा पावर को अपना वर्किंग कैपिटल चलाने के लिए करीब 150 करोड़ तक का अभी तक हमने लोन लिया है, ताकि हम एवीएनएल को टाइम से पेमेंट कर सके, अपने जो वेंडर्स है, एम्प्लॉयज़ है, उसको सैलरीज है, बाकी जो खर्चा है या पावर परचेस की जो चीज़ें वो टाइम से पे कर सके।
हम्म। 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 हम्म।
तो अभी तक हमने 150 करोड़ का लोन लिया है और लास्ट ईयर तक टाटा पावर को जो है 3.5 करोड़ का लॉस रहा है।
हम्म।
तो हमारा टारगेट है कि इस साल से एटलीस्ट हम एट पार आ जाए, कोई लॉस ना रहे।
हम्म। यानी कि 300 करोड़ का फ़ायदा सरकार को किया है और 150 करोड़ का लोन टाटा पावर ने लिया है शहर में इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करने के लिए।
हाँ, बिल्ड करने के लिए।
नगर निगम के चुनाव आ रहे हैं और कुछ सरगर्मियां इस तरीके से अजमेर शहर में तेज़ हैं कि टाटा के खिलाफत बहुत ज़ोर शोर से होने वाली है। कुछ लोग हैं जो टाटा के बिल की रीडिंग संबंधी, लाइट कटौती संबंधी बहुत सारी शिकायतें ऐसे करने वाले हैं। क्या टाटा उस, उनसे निपटने के लिए कोई शिकायत केंद्र या किसी को अगर शहर में शिकायत हो तो वो कहाँ संपर्क करें?
इसके लिए अगर आप देखें तो जो भी किसी तरह की समस्या अगर कंज्यूमर्स को होती है, हमारे उपभोक्ताओं को होती है, तो उसके लिए डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स बनाए हैं समस्याओं के लिए। इवन जैसे हमारी तरफ से हर फर्स्ट एंड थर्ड सैटरडे को जन सुनवाई होती है, जिसमें जन सुनवाई में आपकी किसी भी प्रकार की कोई समस्या हो तो इवन मैं खुद उसमें जाके बैठता हूँ या हमारे जो चीफ्स वगैरह है वो लोग वहाँ पर बैठते हैं समस्या सुनने के लिए।
हम्म। हम्म।
तो फर्स्ट और थर्ड सैटरडे को वो रहती है। इसके अलावा जितने निगम पार्षद हैं हमारे अजमेरी में, तो निगम पार्षदों के साथ हमारी मंथली मीटिंग होती है जोन्स में, जो सब डिविजन्स में, जो हमारे जोनल मैनेजर्स है या एएन यहाँ पर जो कहते थे पहले एएन है, उनके साथ उनकी समस्या सुनी जाती है, उस पर तुरंत कार्रवाई की जाती है।
हम्म। हम्म।
और इन सब चीज़ों के अलावा कस्टमर्स केयर सेंटर में भी कोई आके अपनी समस्या देता है या कॉल सेंटर में समस्या देता है या इवन हमारे जो सीनियर अधिकारी है उनसे भी कोई डायरेक्ट मिलने आता है तो हम उसको तुरंत उस समस्या का समाधान कर देते हैं।
हम्म।
बाकी जिस तरह का आप बता रहे हैं कि लोग आंदोलन या इस चीज़ की बात है, तो जो जनप्रतिनिधि है उन लोगों से भी हम टाइम टू टाइम जाके मिलते हैं ताकि उनकी कोई समस्या हो कुछ हो तो उसको हम जानकर उस पर तुरंत कार्रवाई की जा सके।
हम्म। एक आखिरी सवाल, टाटा पावर आने वाले दिनों में, आने वाले दिनों में अगले एक साल के अंदर स्मार्ट सिटी के तहत कोई काम करने वाला है, कोई ऐसा काम, कोई नया इंफ्रास्ट्रक्चर अजमेर शहर को देने वाला है?
टाटा पावर ने यहाँ आने के बाद टेक्नोलॉजी के ऊपर काफ़ी खर्चा किया है। जैसे कि यहाँ आने के बाद हमने जीआईएस, जो ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम होता है जीआईएस पे, तो हमारे जितना डेढ़ लाख कस्टमर बेस है हमने उसको जीआईएस के ऊपर मैप कर दिया है। तो एक तो कस्टमर्स को मैप किया है, हमारा जितना नेटवर्क है, इलेक्ट्रिकल नेटवर्क है, उसको उसके ऊपर मैप किया है। तो आगे चल के जब ओ एम एस या डी एम एस आएगा, तो मतलब ऑटोमेशन जब आएगा तो मुझे ये सारी चीज़ें काम आएगी।
हम्म।
जब स्मार्ट सिटी की तरफ हम काम करेंगे तो ये सारी चीज़ें काम आएगी।
हम्म। हम्म।
तो जी I S के ऊपर सारा गूगल लैंड बेस के ऊपर हमने सभी कस्टमर्स को सारा नेटवर्क को मैप कर दिया है ताकि कस्टमर अटेंड, किसी कस्टमर्स को अटेंड करना है, मीटर लगाना है, कुछ है तो मेरे पास ऑफिस में ही सारी चीज़ें उसका डेटाबेस अवेलेबल रहेगा।
हम्म। हम्म।
दूसरा जो ऑटोमेशंस की बात है तो हमने जितने ग्रिड्स हमारे जो 33 बाई इलेवन के वी के ग्रिड्स हैं, करीब 24 ग्रिड है, 24 में से 20 को हमने फुल्ली ऑटोमेट कर दिया है।
हम्म।
उसमें मतलब उसको वहाँ पर किसी ऑपरेटर वगैरह की कोई ज़रूरत नहीं है। रिमोटली हमारा एक मदार में कंट्रोल सेंटर बना है, power power system control centre बोलते हैं जिसको।
हम्म। हम्म।
तो मदार से ये 20 ग्रिड्स को 100 परसेंट वहाँ से हम ऑपरेट कर सकते हैं। ऑन करना है, ऑफ करना है, सप्लाई रिस्टोर करना है।
हम्म। हम्म।
सिर्फ हमारे चार ग्रिड है जो अनमैन मतलब मैनिंग करने की ज़रूरत है, जहाँ पर स्काडा नहीं है, तो वो चार पे भी हमारा स्काडा लगाने का काम चल रहा है। तो एक ऑटोमेशंस वहाँ पर हो रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो बाकी स्मार्ट मीटर रीडिंग का तो आपने बात कर ही ली है। स्मार्ट मीटर्स के लिए अभी आने वाले दिनों में हम काम करने ही वाले हैं। तो इस तरह
क्या प्रीपेड प्रीपेड मीटर की और भी कोई कदम बढ़ने वाला है?
प्रीपेड मीटर के लिए जैसे गवर्नमेंट से निर्देश आएगी, पहले जैसे गवर्नमेंट कनेक्शंस वगैरह के लिए या कुछ के प्रीपेड मीटर हमारे पास अभी लगे हुए हैं, अगर आगे चल के भी प्रीपेड मीटर या स्मार्ट मीटर में जिस तरह का भी निर्देश गवर्नमेंट की तरफ से प्राप्त होगा उस तरह से हम इसको मीटर्स को यहाँ इंस्टॉल करेंगे।
हम्म। ये थे हमारे साथ टाटा पावर डिस्ट्रीब्यूशन अजमेर के मुख्य कार्यकारी अधिकारी, जिन्होंने साफ तौर पर कहा कि अजमेर शहर से टाटा पावर ने सरकार को 300 करोड़ का मुनाफा दिया है और उसी के साथ टाटा पावर ने 150 करोड़ का लोन लेकर अजमेर शहर में नया इंफ्रास्ट्रक्चर विकसित किया है।